So hello traders, hope all of you are doing well. कल गाइस बैंक निफ्टी का एक्सपायरी है और काफी जानदार एक्सपायरी हो सकता है ट्रेडर्स। ये बात मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आज मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कहीं ना कहीं रिटेलर्स को उम्मीद डाल दिया गया है। सर किस चीज का उम्मीद डाल दिया गया है? रिटेलर्स को उम्मीद डाल दिया गया है कि अब यहां से मार्केट को तो कोई नहीं रोकने वाला है, अब तो रिकवरी आ गया। ठीक है, अब इसी के ऊपर बात किया जाएगा। रिकवरी आएगा तो कब आएगा, क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, क्या देखना है, क्या नहीं देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के एनालिसिस को गाइस। सबसे पहले ट्रेडर्स, आज देखो मेरा थॉट प्रोसेस काफी मिक्स्ड था, ठीक है, जो बात है एकदम क्लियर बता रहा हूं। आज अगर किसी ने नोटिस किया होगा ना ट्रेडर्स, एक पल के लिए पूरा बात ध्यान से सुनना, आज बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट एक बता रहा हूं, ठीक है। आज अगर आप में से किसी ने एक पल के लिए नोटिस किया होगा ट्रेडर्स, फिन निफ्टी का आज के दिन पे प्रीमियम एट द मनी का जो नॉर्मली यूजुअली पचास सत्तर मैक्सिमम टू मैक्सिमम अस्सी रुपए चलता था, ठीक है। कब तक चलता था सर? मैं आपको सितंबर तक का बात बता रहा हूं। प्रीमियम कितना चलता था? यूजुअली कॉल का प्रीमियम सत्तर अस्सी एट द मनी का चलता था। आज मैंने टेलीग्राम पे अपडेट डाला ट्रेडर्स, मार्केट चौबीस सौ पे चल रहा था, एट द मनी का जो प्रीमियम यूजुअली सत्तर अस्सी चलना चाहिए था भाई, वो डेढ़ सौ चल रहा था, ठीक है। आउट ऑफ द मनी, वो भी सौ point out of the money, fin Nifty में सौ पॉइंट मायने रखता है। उसका out of the money premium जानते हो कितना चल रहा था? जो चलना चाहिए मैक्सिमम टू मैक्सिमम तीस चालीस, वो चल रहा था एक सौ दो रुपए। यानी इतना महंगा कॉल का प्रीमियम चल रहा था, यानी लोग एक्स्ट्रा पैसा दे रहे थे, प्रीमियम अमाउंट दे रहे थे कि भाई कॉल लो, कॉल लो, कॉल लो। यूजुअली जानते हो गाइस पहले क्या होता था, बिफोर दिस मोमेंटम पहले क्या होता था ना, जब यूजुअली एक्सपायरी जब दिन स्टार्ट होता है, ठीक है, पहले का मैं आपको बात बता रहा हूं, अभी सिनेरियो बदल चुका है और आज मेरे को भी ये चीज फील हुआ तो मैं आपको बता रहा हूं। ये वीडियो मैं अपने लिए बना रहा हूं कि आज से दो साल बाद मैं देखूंगा तो मुझे लगेगा कि हाँ भाई मैंने ये पढ़ाया था। समझो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं ट्रेडर्स। बिफोर 2024 यूजुअली क्या होता था, बिफोर 2024 हटाओ, बिफोर इलेक्शन मैं बता रहा हूं आपको, यूजुअली क्या होता था, जब मार्केट में जिस दिन मार्केट खुलता था उसके बाद नॉर्मल रहता था ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक। अगर अनएक्सेप्शनल किसी का प्रीमियम बहुत हाई रहता था ना, तो यूजुअली कॉल सेलर्स वो प्रीमियम को टारगेट करके बेचने का सोचते थे, ठीक है। बट अभी मैं लास्ट चार एक्सपायरी से देख रहा हूं गाइस, जो साइड का प्रीमियम ज्यादा रहता है ना, मार्केट उसी साइड भाग जाता है। ये मैं लास्ट चार पांच एक्सपायरी से देख रहा हूं, तो आप भी इस चीज को नोट डाउन रखना, ठीक है। दूसरा चीज गाइस, आज भाई क्या ही मोमेंटम रहा, और आज के मोमेंटम पे ट्रेडर्स, आज जानते हो आज मोमेंटम किसके वजह से हुआ, पहले तो आप वो बताओ, पहले तो आप ये बताइए आज मोमेंटम किसके वजह से हुआ। आज मोमेंटम हुआ कहीं ना कहीं भाई हमारे एसबीआई के कारण। भाई क्या मूव आया है, आपको दिख रहा है लोअर हमारा ये लेवल था, एक काफी इंपॉर्टेंट लेवल था, रफली रफली भाई उस लेवल से एसबीआई चार साढ़े चार परसेंट भाग गया।
सर यहाँ पे क्या ये स्टार क्या है, कुछ न्यूज आया है क्या? आप देखो SBI share price increase by 5% वो लिखा हुआ है। न्यूज और क्या है, ठीक है, चेयर क्या बोलते हैं, chairperson target unbanking in expansion planning, कुछ कुछ प्लानिंग वगैरह आया होगा, कोई भी न्यूज आया इतना ऊपर भाग गया। अब पॉइंट ये आ रहा है क्या सर ये मूव सस्टेन करने आया है क्या? दूसरा आप देखो खाली एचडीएफसी ये एसबीआई नहीं भागा, आईसीआईसीआई बैंक आज अगेन 3% भागा है। अगर आप देखोगे मंथली चार्ट्स में देखो आईसीआईसीआई बैंक को भाई ऑलमोस्ट अपने टॉप पे चल रहा है। वीकली चार्ट पे आप देखो आईसीआईसीआई बैंक को ऑलमोस्ट अपने टॉप पे चल रहा है। तो भाई कहां मार्केट में बेरिशनेस है, कहां? खाली इंडेक्स में बेरिशनेस है क्या? खाली इंडसइंड बैंक के कारण मार्केट गिरा है क्या? ये क्वेश्चन मेरे दिमाग में आ रहा। दूसरा चीज गाइस, आज अगर अभी मैं आपको तो अब बोलने वाला नहीं हूं, अगर अभी तक टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किए हो तो क्यों नहीं ज्वाइन किए हो, पहले तो ये बताओ। आज भाई देखो मेरा सुबह व्यू एकदम क्लियर था ट्रेडर्स, मैंने शायद आपके साथ इमेज भी शेयर किया, ये देखो वीडियो देखो, ये देखो बैंक निफ्टी का, ठीक है, ये वीडियो भी मैंने शेयर किया था गाइस, ठीक है। इस वीडियो में मैंने क्लियरली एक चीज मेंशन किया, ओके लेवल्स देख लो आप लोग, लेवल्स देख लीजिए, ठीक है। इन लेवल्स को देखते हुए बैंक निफ्टी में एक दो चीज मैंने क्लियरली मेंशन किया कि भाई मैं मार्केट में बुलिश नहीं हूं, ठीक है, कब तक बुलिश नहीं हूं सब चीज बताता हूं, थोड़ा समझना, ठीक है। और ये चीज भाई आज बहुत इंपॉर्टेंट एनालिसिस है, एक मिनट मिस मत करना, ठीक है। मैंने आज एक चीज शेयर किया गाइस, अपने टेलीग्राम पे मैंने एक वीडियो शेयर किया, 5 मिनट का टाइम फ्रेम मैंने खोल रखा था। मैंने एक चीज बताया ट्रेडर्स कि यार मार्केट ये एरिया तोड़ेगा ना, मेरे को एक एक्सपेक्टेड है कि मार्केट 51,700 तक जाएगा। मैंने टेलीग्राम पे भी ये चीज डाला था, जाके चेक करना। मैं बहुत एग्रेसिव नहीं लूंगा जब तक ये 51,700 नहीं टूट जाएगा, मैं एग्रेसिव कॉल का नहीं सोचने वाला हूं आज के दिन पे, ठीक है। आप देखो 51,700 रेड कैंडल बनाया, मल्टीपल डोजी, ये the Chartist स्पेशल सेटअप है एक, ठीक है, कोई इंडिकेटर का जरूरत नहीं है, कुछ नहीं है, साइकोलॉजी वाला सेटअप है, मैंने अपने लाइव बैच में बच्चों को पढ़ा रखा है, ठीक है। ये ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद भाई मेरे को ना यार, मैं सही बता रहा हूँ, मेरे को एक्सपेक्टेड नहीं था कि 52,118 के ऊपर जाएगा, मेरे को बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं था। अगर इसके ऊपर गया है, अगर इसके ऊपर गया है, पूरा प्लान आपको समझाने दो, ठीक है। पहले चलो बैंक निफ्टी का ही बात कर लेते हैं। दूसरा चीज, अगर अभी तक टेलीग्राम नहीं ज्वाइन की होगा ज्वाइन कर लो, हर दिन कुछ ना कुछ सीखने को मिल रहा। आप बोलोगे सर आज क्या सीखने को मिला, ये देखो मैंने लिखा है होपफुली ये अपडेट हेल्प किया होगा। क्या अपडेट? आप देखो मैंने ना एचडीएफसी बैंक का एक चीज डाला कि यार एचडीएफसी बैंक ट्रेंड लाइन के सारे चल रहा, उस समय प्राइस चल रहा था 1730 पे, ठीक है, 1730 के आसपास, 30 35 30 35 ऐसे चल रहा था। मैंने बोला अगर ये लेवल टूटेगा भाई मार्केट में भयानक पंप आएगा। आप देखिए ट्रेडर्स, वो लेवल टूटा, आप एचडीएफसी बैंक को देखो, ये देखो वो लेवल टूटा, ये देखो ये लेवल टूटा, मार्केट में क्या पंप आया ट्रेडर्स, यहां पे कहीं टूटा, ये देखो यहां पे कहीं टूटा, ठीक है। मार्केट का पंप देखो गाइस, क्या पंप है ये, कोई पंप है क्या, ठीक है। अब प्लानिंग क्या चल रहा है देखो, मैं एकदम एकदम सिंपल व्यू बता रहा हूँ। सर क्या अब आप बुलिश हो गए ना, मैं एकदम सिंपल व्यू बता रहा हूँ, मैं आपको एक दो चीज दिखाना चाहूंगा यहाँ पे। सबसे पहले वन डे टाइम फ्रेम को देखिए, वन डे टाइम फ्रेम में मार्केट बहुत ही प्यारा प्राइस एक्शन शो किया है। मैं नहीं बोलूंगा खराब प्राइस एक्शन शो किया है, मैं बोलूंगा बहुत प्यारा, थोड़ा मोड़ा नहीं, बहुत प्यारा चुम्मेश्वरी प्राइस एक्शन शो किया है, ठीक है। अब यहां से अगर ऊपर जाएगा ना, एक लेवल है बहुत क्रिटिकल है भाई, ये लेवल मैं ड्रॉ कर देता हूं, अप्रोक्सीमेटली 52,500, ठीक है। आप बोलोगे सर यहां पे ऐसा क्रिटिकल है क्या, मन में आ रहा था सर यहां पे ऐसा क्रिटिकल है क्या। सबसे पहला चीज आप देखिए, ये लेवल से ना इसके पहले भी एक बार सेलिंग आ चुका है। कब आ चुका है? 24 जुलाई को आ चुका है। फिर मार्केट गया गया गया, सेम लेवल से 4 अक्टूबर को भी बड़ा सेलिंग आया, जो हमारा हमारा अमावस्या वाला दिन था, आपको याद होगा। फिर गिरा, फिर ऊपर गया। आप देखो 22 अक्टूबर फिर पैनिक सेलिंग आया। तो क्या ये दिमाग में नहीं जा रहा क्या कि सर ये लेवल रेजिस्टेंस तो काफी स्ट्रांग है? पहला चीज दिमाग में गया, मेरे भी दिमाग में गया, शायद आपके भी दिमाग में गया होगा। अब वन आवर टाइम फ्रेम पे चलिए। वन आवर टाइम फ्रेम पे आने के बाद ट्रेडर्स, अभी आप लोग बोलते हो कि अरे सर स्ट्रक्चर बदल गया। मैं बोल रहा हूं चलो मान लेते, चलो आपका बात मान लेते कि स्ट्रक्चर बदल गया। सर क्या स्ट्रक्चर का बात कर रहे हो, क्वेश्चन आया होगा मन में, समझा रहा हूं ट्रेडर्स। देखिए मैं इस स्ट्रक्चर का बात कर रहा हूं। मार्केट फॉल किया राइज, फॉल किया राइज, फॉल किया राइज, फॉल किया राइज। हर बार देखो, कल भी मैंने समझाया था, कल भी मैंने समझाया था, हर बार नया लो, हर बार नया लो, हर बार नया लो, हर बार नया लो। तो अकॉर्डिंग टू बिहेवियर, जब मार्केट ऊपर गया फिर नीचे गिरा, अकॉर्डिंग टू बिहेवियर इसको नया लो लगाना चाहिए था, लगाया क्या? नहीं लगाया। इसी पर्टिकुलर चीज को बोलते हैं चेंज ऑफ बिहेवियर। और दो बिहेवियर जब एक साथ चेंज होता है, मैं उसको बोलता हूं चेंज ऑफ स्ट्रक्चर। दो बिहेवियर कौन सा चेंज हुआ सर? हर बार हाई का भी तो लो लग रहा था, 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 हाई का भी तो लो लग रहा था। यहां पे देखो नया हाई का हाई लगाया मार्केट, दोनों बिहेवियर चेंज हुआ, यानी एक कंप्लीट स्ट्रक्चर चेंज हुआ, मार्केट ऊपर गया। अगर मार्केट स्ट्रक्चर चेंज कर ही दिया है, अगर कर ही दिया है, मान लेते हैं, चलो बेस्ट केस मान लेते हैं कि अरे सर मार्केट तो स्ट्रक्चर चेंज कर दिया, चलो अगर कर ही दिया है तो अकॉर्डिंग टू रूल मार्केट को ऊपर जाके पता, भाई देखो अगर देखा जाए टेक्निकली देखा जाए बहुत क्रिटिकल लेवल है 52,559 का, सुपर डुपर क्रिटिकल लेवल है। अगर उसके ऊपर जाएगा 52,911 का लेवल है, ठीक है। तो अब मार्केट में यार फ्लो में बुलिश ट्रेड लेने में मजा नहीं आएगा। अब अगर फ्लो में बुलिश ट्रेड लोगे तो डर लगते रहेगा। तो सर क्या करेंगे सर, करेंगे क्या गाइस, अगर मान लो कल गैप अप खुल गया, डायरेक्टली गैप अप खुल गया, तो मेरा पहला सिनेरियो बनेगा अगर प्रॉफिट बुकिंग का मौका मिले मैं जरूर से करूंगा, मेरा पहला सिनेरियो ये रहेगा। दूसरा सिनेरियो ये रहेगा, अब मार्केट को कुछ भी हो जाए इसके नीचे नहीं आना चाहिए। रफली रफली ये देखो ये बेस है 52,200 के नीचे नहीं आना चाहिए। अगर 52,200 के नीचे आएगा सेलर्स दोबारा अटैक कर देंगे मार्केट में। क्यों? क्योंकि वो बायर्स को फंसा लिए, जो सिनेरियो था, जो सर्कमस्टेंसेस था हो गया, बायर्स को लगने लग गया, रिटेलर्स को लगने लग गया, अब तो बुलिश है मार्केट, वो उसके नीचे फंसा लेंगे, ठीक है। पहला सिनेरियो ये है। अगर मार्केट फ्लैट खुल गया, फ्लैट खुल के ऊपर जा रहा है, इसके ब्रेक के बाद मैं कुछ पोजीशन ऐड करूंगा, पहला टारगेट ये, दूसरा टारगेट ये।
ठीक है, प्लान एकदम सिंपल है भाई, अगर उसको स्ट्रक्चर भी पूरा करना है ऊपर से उसको घूमना होगा, और ये घुमाव पे मैं पकड़ूंगा। सर ये घुमाव पे क्यों पकड़ रहे हो? भाई मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे को लग रहा है कि रिटेलर्स को ट्रैप किया जा सकता है। सर टेक्निकली क्या लग रहा है? टेक्निकली अभी बुलिश लग रहा है, बट मेरे को यही लगता है गाइस, जब हर चीज एकदम जेन्युइन हो जाता है ना तो मार्केट फंसाता जरूर है। और अगर फंसाने का लेवल क्या है, फंसाने का सबसे बेस्ट एरिया है 52,500 और 52,900। ठीक है, बड़ा गैप अप खुलेगा, मैं ऐसा कुछ प्लान कर लूंगा कि हाँ भाई बड़ा गैप अप खुल रहा है, ऊपर रिटेस्ट करके गिर जाए। छोटा गैप अप खुलेगा तो मैं प्लान कर लूंगा थोड़ा देर रुके गिरे और एग्रेसिव सेलिंग कर लूंगा 52,222 के नीचे। ये मेरा ओवरऑल प्लान है। सर अगर गैप डाउन खुल गया तो गैप डाउन खुल गया तो मैं थोड़ा वेट एंड वॉच करूंगा, सिनेरियो मेरे को फिर समझ में नहीं आएगा, मैं क्या करूंगा, मैं वेट करूंगा। अगर गैप डाउन खुल के ऊपर इस लेवल को तोड़ेगा एग्रेसिवली बुलिश, बट अगर कल गैप डाउन खुल गया, जितने लोग ये बुलिश ट्रेड लिए, अगर 5-10 मिनट भी मार्केट रुक गया ना, वो सब ट्रैप में फंस जाएंगे। फिर कोई भी प्राइस एक्शन डाउन तरफ का दिखा दे, मैं डाउन तरफ का प्लान कर लूंगा। सर आज मूव क्यों आया? आज मूव एसबीआई के कारण आया, आज मूव आया आईसीआईसीआई बैंक के कारण। मूव जेन्युइन मूव है, ये मूव को खराब मूव नहीं बोल सकते हैं। सर क्यों जेन्युइन मूव बोल रहे हैं? क्योंकि HDFC bank, ICICI bank, SBI तीनों ने साथ दिया। मूव कब खराब होगा? मूव तब खराब होगा कल भी गैप अप खुल जाए, गैप अप खुल जाएगा, प्रॉफिट बुकिंग का मौका दे देगा। ठीक है सर, अभी आप बुलिश नहीं हो क्या? मैं बुलिश नहीं होगा, मेरे को थोड़ा सर्कमस्टांसेस चाहिए। क्या सर्कमस्टांसेस चाहिए सर? अगर ऊपर जाए, रुके और फिर ब्रेकआउट करे, ये सर्कमस्टांसेस हो जाएगा, मैं फिर बुलिश हो जाऊंगा। मैं अब आने वाले टाइम में सोचूंगा बैंक निफ्टी नया हाई लगा दे। अभी हूं क्या? अभी नहीं होने का मन कर रहा। ठीक है, थोड़ा सर्कमस्टांसेस देखूंगा मैं। ठीक है, आज का मूव पकड़े थे क्या सर? हाँ, आज का मूव मैंने भी पकड़ा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे निफ्टी का बात करते हैं ट्रेडर्स। ठीक है, पुराना सारा लेवल हटा देते हैं। Compare to bank Nifty, Nifty अभी भी वीक है गाइस। क्यों वीक है सर? आज एक पल के लिए निफ्टी में निफ्टी ऑटो और निफ्टी आईटी भयानक गिरा हुआ था। आप देखो निफ्टी आईटी लास्ट क्लास में निफ्टी आईटी भी रिकवर किया। आप देखो निफ्टी ऑटो बहुत ज्यादा रिकवर नहीं कर पाया, थोड़ा रिकवर कर पाया। ऑटो का 6% कंट्रीब्यूशन है मार्केट में, आईटी का 9% कंट्रीब्यूशन है, टोटल मिला के 13% निफ्टी में इनका कंट्रीब्यूशन है। ठीक है सर, तो आज निफ्टी क्यों नहीं गिरा अगर 13% कंट्रीब्यूशन है तो? क्योंकि निफ्टी फाइनेंसेस आज बढ़ा और निफ्टी फाइनेंसेस का 37% कंट्रीब्यूशन है। समझ में आया ये गणित? समझ में आया? थोड़ा सा गणित समझ में आया? तो प्लान क्या है सर? प्लान एकदम सिंपल है। निफ्टी का चार्ट खोलता हूं यहां पे, ठीक है, एकदम सिंपल प्लान है ट्रेडर्स। निफ्टी में अब अपसाइड पे कहीं ना कहीं 24,500 के आसपास का ये जोन काफी क्रिटिकल है। क्यों? यहीं से बुलिश मूव आया है, यहीं से फॉल साइड आया है। अब अगर मार्केट ऊपर जाएगा, मार्केट के पास यही एक गैप पेंडिंग है, ये एक गैप पेंडिंग है। ठीक है, अगर भाई मेरे को निफ्टी कोई भी रेजिस्टेंस फॉर्म होता हुआ दिखता है 24,576 के पास, मैं एक बार डाउन तरफ का प्लान करूंगा। अगर गलती से निफ्टी ऊपर जाके थोड़ा रुक के ब्रेकआउट कर देता है, तब भाई मैं बड़ा टारगेट यहां तक का कुछ प्लान करूंगा।
ठीक है। अभी भी मेरे लिए सेल ऑन राइज वाला सर्कमस्टांसेस नहीं बन बदला है, क्योंकि अभी स्ट्रक्चर चेंज पूरा तरीके से नहीं हुआ है। एक बार रिटेस्ट करके हो जाए मैं स्ट्रक्चर चेंज मानूंगा। सर निफ्टी में एग्रेसिवली सेलिंग का कब सोचोगे भाई? एनी क्लोजिंग बिलो 24,000, ठीक है, इसके नीचे अगर निफ्टी चले जाए मैं एग्रेसिवली सेलिंग का सोचूंगा। इसके नीचे चले जाए, ऐसा कुछ प्राइस एक्शन दिखा दे भाई, मैं पूरा फुल क्वांटिटी के साथ घुस जाऊंगा आने वाले टाइम के लिए। मैं मोमेंटमली बात कर रहा हूं। कल इंट्राडे का जो भी अपडेट रहेगा, जैसा भी रहेगा, सर्कमस्टांसेस बनेगा, मैं टेलीग्राम पे आपके साथ अपडेट शेयर करता रहूंगा। अगर टेलीग्राम में नहीं ज्वाइन हो तो ज्वाइन कर लो। और एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है समझना। आप में से काफ़ी लोग पहले तो यार देखो अभी लाइव बैच कुछ नहीं है, नवंबर में स्टार्ट होगा, बट हाँ प्री रिकॉर्डेड में अगर क्वालिटी कंटेंट जानना है, सर एस्ट्रो लेवल्स क्या कह रहा है, सर सर ये क्या कह रहा है कि सर स्विंग ट्रेडिंग के लिए क्या करना है, ठीक है। तो भाई देखो एक चीज़ समझना, ये देखो momentum independent swing trading course अकेले दस हज़ार रुपये का कोर्स है, ठीक है। ये कोर्स अकेले दस हज़ार रुपये का कोर्स है, टोटल कितना हुआ बीस हज़ार हुआ। इंडिकेटर अकेले दस हज़ार, टोटल ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट तीस से पैंतीस हज़ार रुपये हुआ, ठीक है। बट इन तीनों का कंबाइन आपको मात्र और मात्र आठ हज़ार रुपये में मिल रहा। सर कब तक रहेगा ये ऑफर? फर्स्ट ऑफ नवंबर तक रहेगा। जिसको करना है कर लो। सर क्या एक टाइम ऑफर है क्या? हाँ लाइफ टाइम ऑफर है, इसके बाद कभी नहीं आएगा। स्विंग ट्रेडिंग वाले भी बैच में आपको फ्री में ऐड किया जाएगा, एस्ट्रो वाले बैच में भी जहां पे एस्ट्रो लेवल्स अपन निकालते हैं उसमें भी आपको ऐड किया जाएगा। और तीसरा आपको the Chartist special indicator का भी एक्सेस मिलेगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम सभी को। Bye bye everyone, have a great day traders.